वेल हलो गाइस, तो कैसे आप लोग? तो सोगते फेर से आप सभी का पोकिमोन के एक और नीव वीडियो में और गाइस, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले TOP 20 UNKNOWN पोकिमोन वैक्ट के बार में जिसकी सीरीज आपको काफी पसंद आई है आज की वीडियो में काफी जादा मजा आने वाला है आप लोगों तो मेक शूर आप इस वीडियो को एक लाइक तो जरू से कर देंगे अगर चानल पर पहले ही बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजे So, without wasting time, चले अपनी वीडियो को शुरू करते हैं Let's begin Fact No.20 तो आप लोगों को Unova region में Ash का एक दोस्त यादी होगा जिसका की नाम था Stephen Stephen, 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 Stephen जो भी हो तो Stephen के पास आप लोगों को एक Pokemon आप लोगों को Stephen का याद होगा जोगी होगा Zep Striker जिसको की स्टिफान ने काफी बार यूस किया है बट ये तो आप लोगों को पता होगा कि Zip Striker एलेक्टिक टाइप पोकिमॉन है बट बावजुद इसके पूरे पोकिमॉन की सीरीज में Zip Striker ने अब तक जितने भी बैटल किया है उन बैटल में से किसी एक बैटल में भी अब तक Zip Striker ने एक भी एलेक्टिक टाइप मुव क का इस्तेमाल नहीं किया सिर्फ नॉर्मल टाइप मुव का ही इस्तेमाल किया अपने सारे मैचेस के दौरान पैक नमर 90 अब कालो सुर्ण की जो एश की टीम में ऑविसले हम सभी जानते कितने ताकतवर पोकिमॉन से भड़ी पड़ी है ओ टीम और एश ने काफी सारे जिम ब एक लौता ऐसा पोकिमॉन जिसने पूरे कालोस रीजन में एक भी जिम बैटल में बैटल नहीं किया है प्नमर 80 अब अब तक कई सारे जिम बैटल इसमें बैटल किया है और कुछ जिम बैटल करने के लिए उसे थोड़ा टाइम तक रुखना पड़ा और कुछ के लिए सबसे ज्यादा टाइम तक वेट करना पड़ा था यानि कि उस जिम बैटल को लगने के लिए आश को सबसे ज्यादा वक्त तक इंतेजार करना पड़ा था पैक नब स्वेंटीन अब जिगली पप को ताम हम सभी जानते कि उसका जो गाना है उसके गाने में एक बहुतीक उनकर सोया नहीं ऑपता है की शोकेगेक टमी उन हेंर इन्हले रेजिएं में अलाण नाम का एक ट्रेइनर था जesiके पासा की विसपर था जिसने जीगलीप का पूरा गाना जी आप पूरा गाना सुना पर फिर भी उसके बाद भी ये पोकेमोन नहीं सुआ और हमारा हमने पता है कि अपना आश कितना सक्थ लॉंडा है और टप सभी को पता होगा कि अप अब तक कई सारे पोकि गल्स के साथ सफर किया है और। इह प्या प्याँ कर से लिद्धी, ऐस नहीं को कि शुरूरात में पत्लि शुद्शूरा ऑफ वाप Мне लट्टू हो जाते हैं तो जैसे लोग पहली गल है जिसको देखकर आश ने ब्लश किया था वैक नुबर फिक्टीन तो गाई से क्या आप लोग को पता है कि ऑविसलिए मिस्टी ने काफी बार बैटल में गोल्डीन का इस्तमाल किया है बट क्या आप लोग को यह पात पता है कि गोल्डीन ने अब तक ऑफिशली पूरे एनमे के अंदर सिफ एक ही बैटल ओन स्क्रीन जीता है जो कि था आइधिंग ओरेंच लीक में जेम्स के विक्टीविल के खिलाफ पूरे पूरे उनके एनमे में सिफ गोल्डीन एक ही बैटल जीता है और वो था यही बैटल अब आप लोगों कालोस वीजन में गुडगीन तो यादी होगा जो कि कोलीन के ग्राइजार है वह हमें देखने को मिले थे और उनके पास मेगा लुकारीो भी था बसका कि आप लोगों पताए ज कि उन razón की पास मेगा लुकारी के ऐलावब एक और मेगा पोकेमोन है जो कि है मेगा अलक एजाम और ऐसा बताया गया कि उनके पास और भी कई सारे ऐसे पोकेमोन हैं जो कि मेगा एवल कर सकते हैं पूरे पोकेमोन के अनिमे के अंदर गुर्किन वो एक लौता ऐसा क्याक्टर है जिसके पास सबसे ज्यादा मेगा एवल पोकेमोन है अब यूनोवार डीजन में हमने ये देखा है कि आएडिस के पास एक एकियो था और पीकाचु की तरह हमने कभी भी एकियो को पोकीबॉल के अंदर नहीं देखा यूनोबार रिजन के सफ़ट के दौरान जब एश उसके साथ सफ़ट करता था एंड हमेशा ही एक्सियो आईरिस के बालों में रहता था बट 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 आप्टर 500 एपीसोड पोकीमोन जर्नीस में जब एक्सियो एक्सियो में इवाल हुआ तब चाकर 500 एपीसोड बाद हमें पहली बाद हैक्सोर्स यानि कि कह सकते एक्सियो पोकीबॉल के अंदर देखने को मिला था पैक नमघ 12 अब Who's That Pokemon तो पोकीबॉन एपीसोड के दोरान आप लोगो को पोकीबॉन के एपीसोड के बीच में ये गेम तो यादी होगा जो कि हर बार आता ही है जिसमें कि हमें पूछा जाता है कि ये Pokemon कौन सा है और आप सभी को भी ये गेम काफी पसंद आया होगा सारे के सारे Pokemon की रीजन में हमें देखने को मिला है सिवा है Sinnoh region के तो Sinnoh region एक लोता ऐसा रीजन है जिसमें हमें एक भी वोज देट Pokemon का गेम एपीजोट के दौरान देखने को नहीं मिला सारे नमबर 11 क्या आप लोगों को पता है कि Sinnoh region में आठवे जिम बैडल में वापनर ने जिस Pokemon टीम का इस्तिम के खिलाब वो एचल में Sinnoh region की गेम की उसकी टीम नहीं थी वो एचल में थी Pokemon गेम प्लैटिनम की टीम और वापनर के अलावा Sinnoh region में जितने भी जिम लीडर्स है वो अपने डावेन एंड परल के गेम में जो Pokemon टीम इस्तिम इस्तिमाल करते है वही एनिमे के अंदर भी इस्तिमाल किया है सिभाई वापनर को छोड़कर Fact Number 10 अब हमें Pokemon में काफी सारे movies देखने को मिल चुक है बटे क्या आप लोगों को पता है कि वो कौन सी ऐसी movie है जिसमें हमें सबसे ज्यादा Legendary Pokemon देखने को मिले थे तो जी हाँ वो movie थी Hoopa and the Clash वाली movie जिसमें हमें सबसे ज्यादा यानकी टोटल 13 Legendary Pokemon देखने को मिली थी Fact Number 9 अब लीक के बैटल में नॉर्मली हमने ऐसा हर बार देखा है कि जिसके पास टाइप अडवांटेज होता है मतलब टाइप अडवांटेज नहीं होता वही बैटल में जीत जाता है लाइक आप लोग को याई दोगा चाइजाड और ब्लास्टोय के मैच में चाइजाड के पास अडवांटेज था बट फिर भी यो बैटल में जीत गया नेक्स्ट चाइजाड वसेस ग्रे निजा के बैटल में भी ग्रिणी जगा के पास advantage था बट फिर भी चायजाड जीत गया बट इसके अलाबा Pokemon Journeys में सा पहली बार हुआ है कि चायजाड वर्सेस Pikachu के battle में चायजाड के पास disadvantage था बट फिर भी Pikachu battle में जीत गया अब ये तो हम सभी को पता है कि Pokemon Company के लिए चायजाड कितना ज्यादा important है मतलब कहा सकते है कि Pikachu के almost बड़ा बड़ी की जितनी fan following है चायजाड की बट ये सब हम सभी को पता है कि चायजाड almost हर एक region में किसी powerful trainer के पास है या कोई powerful चायजाड हमें हर एक region में देखने को मिला है बट क्या आपको पता है कि Sinnoh region एक लौती ऐसी region है जिसमें हमें एक भी चायजाड देखने को नहीं मिला है Fact No.7 क्या आपको पता है कि Sinnoh region में quarter final में Ash ने पॉल के साथ जो battle किया था उसमें पॉल ने जो Pokemon की team इस्तिमाल की थी उस team में सिफ Electowire को छोड़कर Ash ने किसी भी Pokemon के साथ एक भी battle नहीं किया था मतलब पूरे battle में मतलब पूरे Pokemon की team में पॉल की team में Electowire को छोड़कर Ash किसी भी Pokemon को नहीं पहचानता था मतलब किसी Pokemon के साथ उसने battle नहीं किया था पैक नमबर 6 तो गाइस क्या आप लोगों पता है कि Ash ने Cantor region के तीनो starter Pokemon को तो पकड़ा यह आप सभी को पता है जैसे उसने Cantor region के सारे starter Pokemon को catch किया बिल्कुल वैसे same to same तरीके से उसने Unova region के तीनो starter Pokemon को भी catch किया है लाइक फायर टाइप में टेपिक और चार्मेंडर दोनों को दोनों Pokemon को यह उनके टेनर ने उन्हें छोड़ दिया फिर Ash ने उन्हें सेप किया और Ash न उन्हें पकड़ा फिर आता है water टाइप जिसमें Squirtle और Ashward दोनों ही खुद अपनी मर्जी से Ash के पास आये थे और फिर आखिर में आता है grass टाइप यानि की बल्बसौर और स्नाइवी दोनों से यह Ash ने battle करके उन्हें catch किया था Fact No.5 क्या आप लोगों पता है कि पूरे Pokemon की सीरीज में Unova Region एक लौती यासी रीजन है जिसमें कि Ash ने एक भी 6 on 6 battle नहीं किया Fact No.4 क्या आप लोगों पता है कि Unova Region में Ash का जो फ्रेंट है Silence उसकी पूरी टीम में बस एक क्रसली ऐसा Pokemon है जो की इवाल हुआ इसके अलावा सालेस का एक भी Pokemon इवाल नहीं हुआ Fact No.3 तो गाइस Eternatus Pokemon को तो आप लोगों ने काफी बात देखा ये Pokemon Journey से पर क्या आपको पता है कि Eternatus एक ऐसा Pokemon है जो की अर्थ का नहीं है वो बाहर से आया एक एलिन Pokemon है और Eternatus का जो नाम है Eternatus उस नाम को दिया है चियर्मेन रोज ने Fact No.2 तो गाइस क्याप लोगों पता है कि Ash नॉर्मली एक जिम बैटल करता है वो हार जाता है फिर एक एपीसोड बादू वापस से उस जिम बैटल में रीमैच करता है बट क्याप लोगों पता है कि ब्रॉली यानिकि वहीन रीजब ने उस जब वो ब्रॉली के खिलाफ हार तो उसके बाद उसका रीमैच करने के लिए टोटल 11 एपीसोड से भी ज्यादा लग जया है यानकि उसके रीमैच में टोटल 11 एपीसोड का गैप था तो गाइस हमने पोकेमोन जर्नीज में ड्रागेन अट को देखा है वा वाई क्या कमाल का पोकेमोन मतलब क्या आप लोगों पता है कि पूरे दो साल तक वह अन्डिफिटिट था हाला कि बहुत ही कम बैटल करता था बट जितने भी बैटल उसने किये वह सब में जीता हला कि दो साल तक वह अन्डिफिटिट रहने के बाद पहली बारों रिहान के फ्लाइगान के खिलाब बैटल में हार जाता है बट दो साल का उसना नो हारने का रेकॉर्ड है जो जो इस एई ती वीडियो होब करता आप लोगों पसंद आयोगी वीडियो पसंद आयो तो लाइक करेजी चैनल पर पहली बार आप तो सस्क्राइब कर लीजे तो मिलते किसी नेक्स टें ऐसी ओसन वाली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते खुदा आफिस सागर प्र